लोग कहते हैं अगर आपको कुछ चाहिए तो भगवान से मांगिए, अगर कुछ पाप किए हैं तो भगवान से माफी मांगिए। आपने अग्रिम जमानत तो सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी अग्रिम माफी मांगते हुए किसी शख्स को देखा है? वो भी किसी इंसान से नहीं बल्कि भगवान से। लोगों का कहना है कि अगर गुनाह करोगे कुछ तो ऊपर बैठा भगवान सब देख रहा है, लेकिन एक व्यक्ति ने गुनाह भगवान के साथ ही कर दिया और फिर ऊपर वाले ने सारी पोल पुलिस के सामने उसकी खोल दी। ऊपर वाले से हमारा मतलब भगवान बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि यहाँ पर CCTV कैमरा है। क्या है पूरी कहानी बताते हैं आपको अपने खास सेगमेंट में। हम नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे स्पेशल सेगमेंट अजब गजब में और मैं आपके साथ वंदना पांडे। चोर और चोरी की बहुत सारी घटनाएं आपने देखी और सुनी होंगी, लेकिन आज जिस चोर के बारे में आपको हम बताएंगे वो थोड़ा खानदानी शरीफ है। संस्कार के साथ चोर भगवान का बड़ा भक्त भी है, इसलिए चोरी से पहले भगवान को नमन करता है और फिर चोरी को अंजाम देता है। मंदिर में घुसा तो था चोरी करने, लेकिन पहले अपना काम करने से पहले वो भगवान की मूर्ति के सामने हाथ जोड़ा और फिर माफी मांगते हुए दिखाई दे रहा है, या फिर ये भी कह सकते हैं कि आशीर्वाद ले रहा है। महंगे सामान लेकर वो भागने से पहले आशीर्वाद लेता है और उसके बाद वहां से फरार हो जाता है। आपने अक्सर चोरों को चोरी छुपे घर में घुसकर सामान चोरी करते हुए सुना होगा, लेकिन समय के साथ चोर और उनकी चोरी करने का तरीका भी अब बदल गया है। किसी भी चोर को भगवान के सामने हाथ जोड़कर माफी मांगने के बाद चोरी करते हुए शायद आपने पहले सुना या फिर देखा होगा, लेकिन जयपुर में ऐसी ही चोरी की घटना को व्यक्ति ने अंजाम दिया है, जिसमें वो पहले मंदिर के दरवाजे से सीधे मंदिर में प्रवेश करता है। आम लोगों की तरह वो भी भगवान की मूर्ति के सामने हाथ जोड़कर खड़ा हो जाता है, पूजा करता है और उसके बाद वहां से एक एक करके आभूषणों को लेकर फरार हो जाता है। अब एक ऊपर वाले से तो उसने माफी मांग ली, लेकिन उसको क्या पता इस जमाने में एक ऊपर वाला और है, लेकिन उसके डिक्शनरी में माफी और माफ करने जैसा कोई शब्द ही नहीं बना, बल्कि वो ऊपर वाला तो ऐसा है जो आपकी करतूतों को सबके सामने पेश करता है और इस बार भी वही हुआ है इस चोर के साथ। घटना जयपुर के शाहपुरा कस्बे के गांव गोना कासर की है, जहां चोर भगवान से आशीर्वाद लेकर, कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि उसने भगवान से पहले आज्ञा लिया, परमिशन लिया, उसके बाद वो चोरी को अंजाम देता है। उसने मंदिर में जाकर पहले भगवान के सामने हाथ जोड़े, उन्हें नमन किया और उसके बाद तीन किलो वजन की चांदी के छत्र को लेकर वहां से भाग जाता है। इस वारदात के बाद एक तरफ लोग नाराज हैं तो दूसरी तरफ CCTV से जो फुटेज सामने आया है वो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। उसे देखकर भी लोग अपनी हंसी नहीं रोक पा रहे हैं।
तो मंदिर के पुजारी जी को ये चोरी की बात तब पता चली जब सुबह में मंदिर वो जाते हैं और वहां से वो सीधे पुलिस के पास चले जाते हैं, और वो इसलिए क्योंकि वहां चांदी के छत्र मंदिर से गायब थे, जिसकी शिकायत करने वो पुलिस थाने जाते हैं और वहां पर जब शिकायत दर्ज करवाते हैं उसके बाद जांच पड़ताल की जाती है और फिर CCTV से सच्चाई सामने आई। जो चांदी के छत्र को चोर ने भगवान का आशीर्वाद लेकर चुराया है वो मार्केट में करीब दो लाख रुपए का बिकता है। बाकी अब व्यक्ति की पहचान करके उसको ढूंढा जा रहा है। बात यह है कि बदलते समय में चोर भी बदल रहे हैं, पूजा पाठ पर भी ध्यान दे रहे हैं और पहले भगवान से आशीर्वाद लेकर ही चोरी को भी अंजाम देने लगे हैं। लेकिन वो शायद ये भूल जा रहे हैं कि भगवान सिर्फ सही का साथ देता है, गलत का साथ बिल्कुल भी नहीं देता, और यही वजह है कि वो पकड़े भी जा रहे हैं। बाकी आप ऐसे मामलों को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय बताएं, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।